finance से जुड़ी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए फिनोवेशंस अपडेट्स को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। नमस्कार, आज के फिन पॉइंट सेशन में आपका स्वागत है। आज का फर्स्ट अपडेट है American Pharma Company फाइजर की कोरोना वायरस वैक्सीन को Final Clinical Trial में 90 परसेंट सक्सेस मिलने की खबर से Indian stock market में शानदार तेजी दिख रही है। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के सेंसेक्स ने पहली बार 43,000 के आंकड़े को पार कर लिया है। वहीं निफ्टी भी नई ऊंचाइयों पर दिख रहा है और ये 12,500 के आंकड़े को पार कर गया है। कोरोना वैक्सीन आने की खबर से एक्साइटेड इन्वेस्टर्स ने आज जमकर खरीदारी की है, जिस वजह से ये तेजी देखने को मिली है। नेक्स्ट अपडेट है Dalmia Bharat Sugar and Industries का net profit current financial year के सेकेंड क्वार्टर में 11 परसेंट बढ़कर 55.55 crore रुपीस पर पहुंच गया है। कंपनी ने अपने एक्सटेंशन वर्क पर 400 crore रुपीस का इन्वेस्टमेंट करने का अनाउंसमेंट किया है। एक साल पहले सेकेंड क्वार्टर में कंपनी का net profit 50.13 crore rupees रहा था। कंपनी के अनुसार सेकेंड क्वार्टर में उसकी टोटल इनकम पिछले साल के सेम क्वार्टर के 486.03 crore रुपीस से बढ़कर 730.96 crore रुपीस पर पहुंच गई है। नेक्स्ट अपडेट है credit rating agency care ने येस बैंक की Credit Ratings को अपग्रेड किया है। इस खबर का असर Indian stock market में येस बैंक के शेयर्स पर भी दिखने लगा है। स्टॉक एक्सचेंज पर येस बैंक के स्टॉक्स में तेजी देखने को मिली है। येस बैंक की Credit Ratings में इंप्रूवमेंट से बैंक पर इन्वेस्टर्स का भरोसा फिर से बढ़ सकता है और इकोनॉमिक चैलेंजेस का सामना कर रहे बैंक को थोड़ी राहत मिल सकती है। केयर ने येस बैंक के आउटलुक को भी अपग्रेड करते हुए स्टेबल कर दिया है। इससे पहले येस बैंक के आउटलुक को अंडर क्रेडिट वॉच कैटेगरी में रखा गया था। नेक्स्ट अपडेट है टाटा ग्रुप की company Indian Hotels Company Limited ने आज The Connaught Hotel को पब्लिक के लिए खोलने का अनाउंसमेंट किया है। न्यू दिल्ली म्युनिसिपल काउंसिल ने जून 2018 में इस होटल का ई ऑक्शन किया था। इस ऑक्शन में टाटा ग्रुप की कंपनी ने होटल के 33 इयर्स के लाइसेंसिंग राइट्स हासिल किए थे। इस होटल में 104 कमरे हैं। होटल को पूरी तरह से रिपेयर किया गया है। कंपनी के अनुसार होटल की रिपेयरेशन में 80 crore रुपीस खर्च किए गए हैं। नेक्स्ट अपडेट है Covid-19 Pandemic से जूझ रही दुनिया के लिए राहत की खबर है। फार्मा कंपनी फाइजर की कोरोना वैक्सीन Clinical Trial में 90 परसेंट कारगर पाई गई है। उम्मीद की जा रही है कि अगर सब कुछ ठीक रहा तो इस महीने के एंड तक कंपनी को वैक्सीन बेचने की परमिशन मिल सकती है। इसका फाइनल प्रोडक्ट इसी साल तैयार हो सकता है, लेकिन भारत को इमीडिएटली इसका फायदा मिलने की उम्मीद नहीं है। इस वैक्सीन की शुरुआती डोज सबसे पहले अमेरिका में आएगी। अमेरिका पहले ही इसकी 10 crore डोजेस खरीदने के लिए एग्रीमेंट कर चुका है। कनाडा, जापान और ब्रिटेन भी एडवांस में ऑर्डर दे चुके हैं। नेक्स्ट अपडेट है, देश के Export business में इंप्रूवमेंट आने के सिग्नल दिखने लगे हैं। नवंबर के फर्स्ट वीक में 6.7 बिलियन डॉलर्स का एक्सपोर्ट किया गया, जो कि एनुअल बेसिस पर 22.47 परसेंट ग्रोथ को दर्शाता है। इसमें मेडिसिन, जेम्स एंड ज्वेलरी और इंजीनियरिंग सेक्टर का सबसे ज़्यादा योगदान रहा। एक साल पहले नवंबर के फ़र्स्ट वीक में 5.51 बिलियन डॉलर्स का एक्सपोर्ट किया गया था। इस लिहाज से इस साल नवंबर में इसमें 1.25 बिलियन डॉलर्स की ग्रोथ दर्ज की गई है। परसेंटेज में ये डेटा 22.47 परसेंट है। नेक्स्ट अपडेट है, Future Lifestyle Fashions ने अपने non-convertible debentures का पेमेंट करने में फेल होने की इंफॉर्मेशन दी है। शेयर मार्केट को दी इंफॉर्मेशन में कंपनी ने कहा है कि वो 10 नवंबर 2019 से 9 नवंबर 2020 के बीच 30.93 करोड़ रुपीस के एनुअल इंटरेस्ट का पेमेंट करने में फेल हुई है। इंटरेस्ट से जुड़ा total principal amount 350 crore rupees है। कंपनी के अनुसार Covid-19 महामारी की वजह से पैदा हुई अनसर्टेनिटी और उसकी रोकथाम के लिए लगाए गए लॉकडाउन से कंपनी की इनकम पर अनफेवरेबल इफ़ेक्ट पड़ा है। इससे सबसे ज़्यादा असर फ़ैशन रिटेल बिज़नेस पर हुआ है। इसके बाद Future Lifestyle Fashions ने डिबेंचर होल्डर से एनुअल इंटरेस्ट और प्रिंसिपल अमाउंट की पेमेंट की डेट जनवरी 2021 तक बढ़ाने की रिक्वेस्ट की है। नेक्स्ट अपडेट है, देश के leading industrial house Godrej group ने फाइनेंशियल सर्विसेज़ इंडस्ट्री में भी एंट्री कर ली है। कंपनी ने आज हाउसिंग फाइनेंस के फ़ील्ड में उतरने का अनाउंसमेंट किया है। नई कंपनी का नाम गोदरेज हाउसिंग फाइनेंस रखा गया है। इस कंपनी को शुरू करने का मोटिव देश में long term sustainable retail financial services business बनाना है। गोदरेज हाउसिंग फाइनेंस के चेयरमैन पिरोजशा गोदरेज के अनुसार उनकी कंपनी देश में प्रॉपर, क्विक और फ्लेक्सिबल होम लोन्स अवेलेबल कराएगी। इसकी शुरुआत मुंबई, एनसीआर, पुणे और बेंगलुरु के कस्टमर से होगी। यहाँ पर हमारा आज का फिन पॉइंट सेशन खत्म होता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके जरूर बताएँ और वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए थैंक यू.